अब रावण अभिषिक्त हो अपने भाइयों सहित अपनी बहन सुपर्णखा के विवाह की चिंता में पड़ा और काल के अवंशी दानवेंद्र विद्युज्जिह्व के साथ उसका विवाह कर दिया। पश्चात जब एक दिन रावण वन में शिकार खेल रहा था, वहां उसकी दृष्टि दिति के पुत्र मय पर जा पड़ी। उसके साथ एक सुंदरी कन्या भी थी। तब रावण ने उसका समाचार पूछा तो मैं अपने जीवन का सब वृत्तांत सुनाते हुए कहा, यह मेरी कन्या है जो हेमा नामक अप्सरा से उत्पन्न हुई है। मैं इसके लिए योग्य वर की खोज में इधर उधर विचरण कर रहा हूँ। आप कौन हैं? अपना परिचय दीजिए। पुलस्त्य नंदन रावण ने ब्रह्मा की तीसरी पीढ़ी में अपने को उत्पन्न होने वाला बतलाकर कहा कि इस प्रकार मेरा नाम दशग्रीव है। राक्षसेंद्र के ऐसा कहने पर मैंने अपनी कन्या का हाथ दशग्रीव के हाथ में दे दिया और कहा कि यह मेरी कन्या हेमा अप्सरा से उत्पन्न हुई है, इसका नाम मंदोदरी है, इसे आप पत्नी के रूप में ग्रहण कीजिए। दशग्रीव ने कहा, बहुत अच्छा। फिर तो वही अग्नि प्रदीप्त कर उसने मंदोदरी का पाणि ग्रहण संस्कार किया। मैंने उसको एक अद्भुत और अमोघ शक्ति भी प्रदान की। दशग्रीव ने उस शक्ति से लक्ष्मण पर प्रहार किया था। उसका प्रकार भार्या ग्रहण कर दशग्रीव लंका में चला गया। लंका में जाकर फिर उसने अपने दोनों भाइयों का भी विवाह किया। कुंभकर्ण का विवाह वैरोचन की पौत्र अर्थात बलि के पुत्र वज्रवाला से, गंधर्व और शैलुष की धर्माज्ञा पुत्री शर्मा से विभीषण का विवाह हुआ। समय पाकर मंदोदरी के गर्भ से मेघनाद उत्पन्न हुआ। उसी को इंद्रजीत कहा जाता है। उससे जन्म लेते ही मेघ सा गर्जन किया था, जिससे समस्त लंका निवासी स्तंभित हो गए थे। इससे दशग्रीव ने उसका नाम मेघनाद रखा था।